ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय महाकाल। दोस्तों, भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको सात भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। महाकाल भोलेनाथ की कृपा से शीघ्र ही इनकी हर इच्छा पूरी होगी। 2023 के पुत्र संतान प्राप्ति के इनके बहुत ही अच्छे योग हैं। राशियों के साथ साथ में आज मैं आपको कुछ साधारण से उपाय भी बताऊंगा। यह उपाय आपको जरूर करने हैं, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहली राशि की। सबसे पहली राशि कौन सी है और इनको कौन कौन से उपाय करने हैं। सबसे पहली है मेष राशि। मेष राशि के अंदर देवगुरु बृहस्पति का गोचर है। देवगुरु बृहस्पति जिस राशि में हो उस राशि की किस्मत बदल देते हैं। देवगुरु बृहस्पति चार कार्यों के मालिक होते हैं। जिनके ऊपर देवगुरु बृहस्पति की कृपा हो उनको पुत्र प्राप्ति का योग बनता है, संतान का सुख मिलता है, साथ ही भूमि जायदाद का योग बन जाता है, सरकारी नौकरी और बिजनेस अच्छा चलता है और शादी के योग बन जाते हैं। अगर आपके ऊपर देवगुरु बृहस्पति प्रसन्न है तो आपके ये चार कार्य अवश्य ही सिद्ध होंगे। अब आपको उपाय कौन से करने हैं? देखो, सबसे पहला है भगवान शिव का उपाय। प्रतिदिन महाकाल भोलेनाथ की पूजा करनी है, गाय के दूध से अभिषेक करना है, बेलपत्र, समीपत्र, अक्षत, चावल के दाने शिवलिंग पर समर्पित करने, उनके सामने दीपक जला करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है और साथ ही गुड़ की डली शिवलिंग पर जरूर समर्पित करनी है। महिला पुरुष सभी भगवान शिव की पूजा करें, मेष राशि वाले सभी को सफलता मिलेगी। दूसरी जो राशि है वह है Mithun Rashi. Mithun Rashi में अब सूर्य का गोचर चलेगा। सूर्य और चंद्र, सूर्य बुध जो इस राशि की किस्मत बदलेंगे। आने वाले समय में आपको चार कार्यों में लाभ मिलेगा। व्यापार अच्छा चलेगा। व्यापार में आपको लगातार घाटा जा रहा है, अर्निंग नहीं बढ़ पा रही है, कोई भी कार्य आपका नहीं हो पा रहा है, तो दोस्तों व्यापार आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है। दूसरा है संतान का सुख। तीसरा आपके स्वास्थ्य में लाभ। अगर काफ़ी समय से आप बीमार चल रहे हैं, आपको लाभ नहीं मिल पा रहा है, किसी भी प्रकार की कोई आपको औषधि नहीं लग रही है, तो आपको जरूर लाभ मिलेगा। हरी दुर्वा, हरी दुर्वा शिवलिंग पर आपको चढ़ानी है पूजा करने के बाद में, और मूंग के जो दाने हैं वह आपको शिवलिंग पर चढ़ाने हैं। हरी दुर्वा और मूंग के दाने आपको शिवलिंग पर चढ़ाने हैं, साथ ही चावल के दाने भी चढ़ाएं, आपकी मनोकामना पूरी होगी। अगर स्वास्थ्य में कोई परेशानी है तो हरी दुर्वा शिवलिंग पर चढ़ा के थोड़ी सी हरी दुर्वा आपको खा लेनी है।
तीसरी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि बेहद ही भाग्यशाली राशि है। कर्क राशि वालों के चार कार्य सिद्ध होंगे। कर्क राशि वालों का सबसे पहला है मानसिक स्थिति मजबूत होगी। मन आपका असंतुलित है, कोई कार्य करने की सोच रहे हैं लेकिन मन साथ नहीं दे रहा है, मानसिक बल नहीं है आपके अंदर, माता का स्वास्थ्य ठीक नहीं है आपकी का, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, परिवार में आपके में कोई ना कोई कोई ना कोई अड़चन लगी रहती है, परेशानी लगी रहती है और संतान का सुख नहीं मिल पा रहा है, नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल पा रहा है। तो आपको नियमित रूप से दूध में मिश्री डाल करके भगवान शिव का अभिषेक करना है और चावल के दाने बेलपत्र के साथ में शिवलिंग पर समर्पित करने हैं। इससे आपके कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। धीरे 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 आपको देखना बहुत ज़्यादा लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, बहुत ज़्यादा। धीरे धीरे परिस्थितियां आपके अनुकूल होंगी और आपको विशेष प्रॉफिट मिलेगा। अगली राशि है singh rashi. पहली राशि है mesh rashi, दूसरी है Mithun Rashi, तीसरी है कर्क राशि और चौथी है singh rashi. singh rashi का योग मध्यम प्रकार का है, ना ज़्यादा बुरा ना ज़्यादा अच्छा, लेकिन चार कार्य आपके भी बनेंगे। चार कार्य singh rashi वालों के भी बनेंगे। कौन कौन से कार्य हैं? पुत्र का योग है, धन का योग है, मकान का योग है और वाहन का योग है, संतान का योग है। ये कार्य आपके अवश्य बनेंगे। परेशान हो चुके हैं, दुखी हो चुके हैं, निराश हैं, उपाय भी बहुत कर चुके हैं, लेकिन लाभ आपको नहीं मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, एक बेलपत्र लेना है। अब बेलपत्र पर आपको बेलपत्र ले लेना है और बेलपत्र पर आपको क्या करना है, सात चंदन की बिंदी, लाल चंदन की बिंदी आपको लगानी है और वह शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। अभिषेक करने के बाद में फिर गुड़ भी साथ में आपको चढ़ा देना है और लाल पुष्प शिवलिंग पर चढ़ाना है। वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय मंत्र का या शिव गायत्री मंत्र का आपको जाप करना है। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् आदि मंत्रों का आप जाप करते रहिए, विशेष लाभ आपको मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी। बहुत ही अच्छा योग आगे एक प्रकार से कह सकते हैं। अगली जो राशि है वह है kanya rashi. बुध की यह राशि भी अधि भाग्यशाली रहने वाली है। अब तक आपको काफ़ी प्रकार की परेशानियां चल रही थी, लाभ आपको, प्रॉफिट आपको नहीं मिल पा रहा था, कोई भी कार्य ही नहीं हो पा रहा था। तो दोस्तों आपके 45 दिन के अंदर आपको विशेष लाभ मिलेगा।
विशेष लाभ मिलने वाला है। चार कार्य आपके भी सिद्ध होंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, स्वास्थ्य में लाभ मिलेगा, पुत्र के योग हैं और गृहस्थ जीवन में, फैमिली में जो भी परेशानी आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, वो धीरे धीरे आपकी सारी प्रॉब्लम दूर होंगी। बहुत ही अच्छा योग हो। महिला पुरुष सभी भोलेनाथ पूजा करें, महिलाओं को माता पार्वती का पूजन करना है, जिससे आपकी सभी कार्य सिद्ध होंगे। अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि काफी समय से इतनी शुभ नहीं चल रही थी, लेकिन अब शुभ चलेगी। कर्ज से मुक्ति, संतान का सुख, धन का सुख, भूमि का सुख, ये चार सुख आपको मिलने वाले हैं। आपके किसी रिलेशन वाले से, किसी जानकार से लड़ाई झगड़ा चल रहा था भूमि जायदाद के ऊपर, तो वह लड़ाई झगड़ा आपके फिर शांत होगा, वह आपसे माफ़ी मांगेगा, आपका प्रेम बढ़ेगा। अगर आपको दिख रहा है कि भाई ज़्यादा परेशानी हो रही है तो आप भी सलाह सुलह कर सकते हैं, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही गृहस्थ जीवन में जो भी आपके में परेशानी आ रही थी, अड़चने आ रही थी, वो सारी अड़चन और परेशानी आपकी दूर होंगी। बहुत ही अच्छा योग आपका बन चुका है। अगली जो राशि है वह है धनु राशि। धनु राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। धनु राशि वालों को धन का लाभ है, संतान का लाभ है, पुत्र का योग है, साथ ही शीघ्र विवाह के योग बनेंगे और नौकरी में प्रमोशन आपको मिलेगा। यह कार्य आपके सिद्ध होंगे। इन कार्यों में आपकी परेशानी आ रही थी तो वृश्चिक राशि वाले अब स्वतंत्र निश्चिंत हो जाएं, आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। शिवलिंग पर कन्या राशि वाले बेलपत्र, मूंग के दाने, हरी दुर्वा, ये चीज़ें चढ़ाएं, साथ ही पान का पत्ता चढ़ाएं, मीठा पान चढ़ाएं शिवलिंग पर। और वृश्चिक राशि वाले, वृश्चिक राशि वालों को भगवान का अभिषेक करना है, इत्र डाल करके, शहद डाल करके गंगा जल में, और साथ ही आपको गुड़ और गाय का घी शिवलिंग पर समर्पित करना है। धनु राशि वाले भगवान शिव को बेलपत्र, पीला चंदन लगा के समर्पित करो, पीली मिठाई अर्पण करें। वही कुंभ और मीन राशि, यह राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। पुत्र का सुख है, धन का सुख है। वही कुंभ और मीन राशि वाले भगवान शिव का प्रतिदिन अभिषेक करें, बेलपत्र, चावल और खीर का प्रसाद व फल भगवान शिव को जरूर समर्पित करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो दोस्तों, आने वाले समय में ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। भगवान शिव आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। तो उपाय के साथ साथ में आपका राशिफल भी मैंने बताया है। वीडियो।